खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकन दबाएं और first India news को सब्सक्राइब कीजिए।
नमस्कार, Good Luck Tips में आप सभी का स्वागत है और आपके साथ मैं हूं मेघा कौशिक और हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं जाने माने ज्योतिषाचार्य पंडित मुकेश शास्त्री जी। Pandit Ji बहुत बहुत स्वागत है।
जय श्री कृष्ण, जय माता की। Very good morning to all.
तो दर्शकों, कल Valentine's Day है और इस Valentine's Day को हम बेहद खास तरीके से मनाते हैं। तो आज हम आपको बताएंगे कि इस Valentine's Day पर आपको कैसे पता चलेगा कि आपको आपका हस्बैंड कैसा मिलेगा या फिर आपका जीवन साथी आपको कैसा मिलेगा। साथ ही साथ अगर आप किसी को प्रपोज़ करने वाले हैं तो कौन सा सही टाइम है जब आप उन्हें प्रपोज़ करें। साथ ही बहुत सारी जानकारी आज हम आपको देंगे और आपकी समस्याओं के हल भी हम आपको बताएंगे। तो आप हमें कॉल भी कर सकते हैं, नंबर टीवी स्क्रीन पर फ्लैश होते रहेंगे। शो की शुरुआत करते हैं और Pandit Ji से जान लेते हैं।
Good luck tip कार्यक्रम के सभी दर्शकों के ऊपर भगवान श्री हरि का, माँ लक्ष्मी का, माँ बगलामुखी का, साईं देव का आशीर्वाद और कृपा दृष्टि हमेशा बनी रहे। आप सभी का कल्याण हो। आज आपके पसंदीदा शो Good Luck Tips में हम बात करेंगे कल मनाई जाने वाले सेंट वैलेंटाइन डे के बारे में। तो जल्दी से कागज कलम लेकर बैठ जाइएगा और लिखते जाइएगा। शुरुआत करते हैं आज के शुभ संयोग के साथ। आज गुरुवार का दिन है, दिनांक तेरह फरवरी दो हज़ार बीस, फाल्गुन मास के कृष्ण पक्ष की पंचमी तिथि है। आज भुवन भास्कर सूर्यदेव दोपहर तीन बजकर तीन मिनट पर कुंभ राशि के अंदर प्रवेश कर रहे हैं। कुंभ संक्रांति का पुण्यकाल आज प्रातः आठ बजकर उनचालीस मिनट से प्रारंभ हो जाएगा। आज गुरुवार का दिन है। कमल नयन वाले भगवान विष्णु का पूजन करना, व्रत करना, उपाय करना आप सभी के लिए श्रेष्ठ रहेगा। आज के दिन भगवान विष्णु के विशेष पूजन, व्रत, उपाय से मिलेगी दरिद्रता से, गरीबी से, असहनीय दुखों से मुक्ति। पूरी होगी आपकी हर कामना, हर इच्छा।
चलिए, तो आज क्या कुछ खास संयोग है और क्या कुछ लेकर आया है आपके लिए, ये तो हमने आपको बता दिया। लेकिन अब चलिए शुरुआत करते हैं और जान लेते हैं प्यार के इस मौसम में Valentine's Day के बारे में कुछ खास बात।
दोस्तों, कल दिनांक चौदह फरवरी दो हज़ार बीस, दिनांक चौदह फरवरी दो हज़ार बीस शुक्रवार को प्यार का दिवस अर्थात सेंट वैलेंटाइन डे मनाया जाएगा। आपकी बिजी लाइफस्टाइल और बहुत सारी जिम्मेदारियों के चलते कई बार आपके पास, हमारे पास इतना समय नहीं बचता है कि हम अपने लाइफ पार्टनर से ये कह पाएं कि हम उससे कितना प्यार करते हैं।
ऐसे ही लोगों को जिनको समय नहीं मिलता हो लाइफ पार्टनर को अपनी भावनाओं को इजहार करने का, तो वैलेंटाइन डे का दिन हाले दिल बयां करने का एक मौका देता है, अपने लाइफ पार्टनर को प्रपोज़ करने का, अपने दिल की बात कहने का। काम की जिम्मेदारियां, काम का बोझ और दूसरी जिम्मेदारियों तो आप रोजाना निभाते हैं, डेली सुबह से रात तक आपका बिजी शेड्यूल रहता है, लेकिन अपने पार्टनर के लिए इस दिन कुछ वक्त निकालकर प्यार के इस त्योहार का दिल खोलकर स्वागत करना चाहिए, जश्न मनाना चाहिए। आइए सबसे पहले जानते हैं कि आपकी लाइफ के कौन से सबसे ज्यादा क्लोज लोगों को सबसे पहले सेंट वैलेंटाइन डे पे आपको प्रपोज़ करने से चमक सकती है आपकी किस्मत। जी हां दोस्तों, जानते हैं दोस्तों, सेंट वैलेंटाइन डे का अर्थ है प्यार का दिवस। आप किससे प्यार करते हैं? सबसे पहला आपका प्यार कौन सा है, क्या आप जानते हैं? आपका सबसे पहला गुरु कौन होता है? आपका सबसे पहला प्यार कौन होता है? आपका सबसे पहला प्यार होता है आपके माता पिता। सबसे पहले आप किसी को अपनी बाहों में भरना चाहते हैं, किसी को गुलाब का पुष्प गिफ्ट करना चाहते हैं, अपने प्यार का, अपने इमोशंस की को जाहिर करना चाहते हैं, तो सबसे पहले अगर किसी को बाहों में भरना चाहते हैं तो अपनी मां को भरिएगा, अपने पिता को अपनी बाहों में भरिएगा, जिनकी वजह से आज आप इस दुनिया में हैं। अपनी बिटिया रानी को अपनी बाहों में भरिएगा, अपनी पत्नी को अपनी बाहों में भरिएगा, गुलाब का पुष्प दीजिएगा। निश्चित तौर पर माता पिता, पत्नी, बच्ची को बाहों में भरने से, गुलाब का पुष्प गिफ्ट करने से खुद ब खुद चमक जाएगी आपकी किस्मत।
चलिए, तो ये तो Pandit Ji आपने हमें बताया कि कितना ये खास होता है Valentine's Day और हमारी किस्मत कैसे चमकेगी, क्योंकि सबसे क्लोज जो हमारे होता है हमें उसको प्यार का इजहार तो करना ही चाहिए। तो आगे आपसे आपके लिए जानेंगे दर्शकों कि आपको कौन सा जीवन साथी मिलेगा, अमीर मिलेगा, कंजूस मिलेगा, और ये कैसे पता चलेगा इस Valentine's Day, लेकिन किस तरह से ये हम आपको बताएंगे। लेकिन उससे पहले सुशीला जी का कॉल लेते हैं। Pandit Ji, सुशीला जी हमारे साथ जुड़ गई हैं ब्यावर से। सुशीला जी बताएं डेट ऑफ बर्थ और फिर सवाल कीजिए।
जय श्री कृष्णा Pandit Ji.
जय श्री कृष्णा बेटा।
डेट ऑफ बर्थ तो पता नहीं है Pandit Ji, पर मेरा सिर बहुत दर्द रहता है हमेशा, कभी सही नहीं रहता है।
देखिए बेटा सुशीला, जहाँ तक आपके सिर दर्द का सवाल है, सिर दर्द या सिर से संबंधित, न्यूरो से संबंधित परेशानियां तभी आपको झेलने को पड़ मिलती हैं जब आपकी जन्म कुंडली में सूर्य नीच का हो या सूर्य खराब स्थिति के अंदर हो। यदि आप चाहते हैं कि आपको हेडेक से संबंधित बीमारी से मुक्ति मिले, सिर दर्द जैसी बीमारी से मुक्ति मिले, तो एक काम आप शुरू कर दीजिए। आपको सिर्फ और सिर्फ तांबे के बर्तन में रखा हुआ पानी ही पीना है। आपको प्लास्टिक की बोतल का पानी नहीं पीना है, स्टील की बोतल का पानी नहीं पीना है। आपको सिर्फ तांबे की गिलास या तांबे की बोतल में रखा हुआ पानी ही पीना है। रोज सुबह सूर्यदेव को जल का अर्घ प्रदान करना है। उसके साथ में आज सुबह तांबे के कलश में जल भर के रख दीजिए, उसमें सुबह एक तुलसी का पत्ता डाल दीजिए। चौबीस घंटे बाद कल उस जल को फेंकना नहीं है, उस जल को आपको ग्रहण कर लेना है और तुलसी का पत्ता भी आपको सेवन कर लेना है। संभव हो तो रविवार का फास्ट करिए और सोते समय सिर पूरब दिशा में रखिए। सरल से उपाय कीजिएगा, हेडेक आपके आसपास, सिरदर्द आपके आसपास फटकेगा भी नहीं।
जी और पंडित जी आगे बढ़ते हैं। राजेंद्र जी आज बेटी के लिए पूछना चाहते हैं, बीकानेर से ये जुड़ गए हैं। उन्नीस सितंबर उन्नीस सौ पचानवे और नौ बज के बारह मिनट सुबह का समय। राजेंद्र जी क्या सवाल है बेटे के लिए?
जी प्रणाम।
जय श्री कृष्ण।
हेलो, और जिसके बारे में पूछना चाहता हूँ, मैं मैं उसको मैं उसको बेटी मानता हूँ।
जय श्री कृष्ण।
हेलो,
जी
क्या क्या कह रहे हैं आप?
जिस लड़की के बारे में पूछना उसका नाम सारिका है और मैं उसको बेटी मानता हूँ, तो क्या उससे रिलेशनशिप कंटिन्यू हो पाएगी?
हाँ हाँ
तो तो फिर रिश्ता रखेंगे तो फिर और मैं मैं डेट ऑफ बर्थ बताऊँ साथ में?
बताइए।
हाँ, सत्रह नौ उन्नीस सौ पैंसठ,
हाँ,
तीन पचास एम बीकानेर।
अब इसमें आप आपका प्रश्न प्रश्न क्या है?
देखो रिलेशनशिप बीकानेर, दोनों का बीकानेर है।
प्रश्न क्या है आपका?
क्या इससे बाप बेटी का रिश्ता निभ पाएगा क्या?
देखिए, निश्चित तौर पे पिता और पुत्री का रिश्ता निभेगा, इसमें कोई दो राय नहीं है, क्योंकि समय की बात है। आपकी बच्ची के ग्रह थोड़े इस वक्त ऐसे हैं कि इस समय के दौरान जो है वो बच्ची के विचारों में बहुत ज़्यादा उग्रता भी आ सकती है, फ्लक्चुएशंस भी रह सकते हैं। लेकिन कई बार जो इमोशंस होती हैं वो दिल के अंदर होती हैं, जाहिर नहीं होती। इसलिए ऐसी नेगेटिव बात आप अपने दिमाग में मत लेके आइए। घर में पितरों के नाम का देशी घी का दीपक अवश्य जलाइए पानी के मटके के पास। अमावस को पितरों के नाम का भोग अवश्य लगाए। इस बिटिया रानी के कमरे के अंदर संध्या समय में कपूर जलाइए, ताकि इसके विचारों के अंदर जो नेगेटिविटी है वो खत्म हो और रिश्ते के अंदर जो प्रगाढ़ता आपको देखने को मिलेगी। और रोज इस बच्ची के ऊपर एक रोटी घुमाकर कम से कम इक्कीस दिन ये उपाय करना, एक रोटी घुमाकर इसके ऊपर उस पर थोड़ा सा गुड़ रख के गौ माता को खिलानी है। निश्चित तौर पर पिता पुत्री के संबंध मजबूत बने रहेंगे।
चलिए राजेंद्र जी, अगर आप इन्हें अपनी दिल से बेटी मानते हैं तो यकीन मानिए आपकी बेटी से जो आपका संबंध है वो भविष्य में भी जारी रहेगा, क्योंकि प्यार का जो संबंध होता है बड़ा ही मजबूत होता है। और प्यार के बारे में आज हम बात कर रहे हैं दोस्तों, क्योंकि Valentine's Day कल है, तो उस Valentine's Day पर आपको हम बताएंगे कि कैसा जीवन साथी आपको मिलने वाला है, अमीर मिलेगा या कंजूस मिलेगा, इस पर चर्चा करेंगे। लेकिन उससे पहले जगदीश जी अजमेर से जुड़ गए हैं। Pandit Ji, एक कॉलर डेट ऑफ बर्थ इनसे ही पूछते हैं। जगदीश जी बहुत बहुत स्वागत है, बताएं डेट ऑफ बर्थ और फिर सवाल।
हाँ जी, संवत साठ का जन्म है।
प्रश्न पूछिए बेटा,
जी
प्र, प्रश्न पूछिए जगदीश जी।
संवत साठ का जन्म है।
हाँ हाँ,
नाग पंचमी का जन्म है।
प्रश्न पूछिए, प्रश्न पूछिए।
जी जगदीश जी, सवाल क्या है?
सवाल ये है कि ये दिक्कत ही दिक्कत है लाइफ में।
जगदीश जी, जहां तक आपके प्रश्न कुंडली का सवाल है, आपके जीवन में काफ़ी ज़्यादा उतार चढ़ाव हमें दिखाई देता है। उसका मुख्य कारण ये है कि आप अट्ठारह साल की राहु की महादशा में से गुजर रहे हैं। राहु मतलब सर्प, सर्प मतलब टेढ़ा चलना। तो पिछले अगर हम पंद्रह साल से देखें तो आपके जीवन में काफ़ी उतार चढ़ाव है। अभी तीन साल का उतार चढ़ाव आपके जीवन में और बाकी रहेगा। उस उतार चढ़ाव को, फ्लक्चुएशन को ख़त्म करने के लिए हर रविवार को भैरव मंदिर में दर्शन करें, चौमुखा सरसों के तेल का दीपक जलाएं, भैरव चालीसा का पाठ करें, उड़द की दाल के बने हुए पकवानों का भोग लगाएं और उसके साथ में घर में जब भी आपकी पत्नी खाना बनाए, पूरब देखते हुए खाना बनाए, निश्चित तौर पे आपके जीवन में काफ़ी आपको फायदा होता हुआ दिखाई देगा।
चलिए, और अब एक बार फिर से हमारी जो विशेष चर्चा है उसका रुख करते हैं, क्योंकि हम सभी ये जानना चाहते हैं कि हमारा जीवन साथी कैसा होगा, किस तरह का उसका व्यवहार होगा, क्या वो अमीर होगा या कंजूस होगा, व्यवहार, नेचर, बिहेवियर किस तरह का होगा। तो इस Valentine's Day आप ये जान सकते हैं, लेकिन कैसे आपको Valentine's Day पर ये पता चलेगा ये हमें Pandit Ji बताएंगे।
आइए दोस्तों, जानते हैं कि इस बार का सेंट वैलेंटाइन डे कैसे बताएगा कि आपको कंजूस लाइफ पार्टनर मिलेगा या अमीर लाइफ पार्टनर मिलेगा, दिल खोल के खर्च करने वाला। क्या आप जानते हैं कि वैलेंटाइन डे के दिन जिस भी स्त्री को, महिला को, कन्या को जिस तरह का पक्षी सबसे पहले दिखता है, वह वैसे ही पुरुष से शादी करती है। उदाहरण के तौर पे यह कहा जाता है कि सेंट वैलेंटाइन डे पर किसी कन्या ने अगर किसी गिलहरी को सबसे पहले देखा हो तो इसका मतलब यह है कि उस कन्या का, उस लड़की का विवाह एक कंजूस व्यक्ति से होगा। अगर आपने सबसे पहले गिलहरी को देखा है तो आप एक कंजूस व्यक्ति से शादी करेंगी। और अगर आपने सबसे पहले एक सुनहरी मछली को देखा है, अगर आपने सबसे पहले एक सुनहरी मछली को देखा है तो निश्चित तौर पर आप एक अमीर व्यक्ति से शादी करेंगे, करोड़पति से शादी करेंगे। तो सभी दर्शकों से विशेष तौर पर हमारी जो कन्याएं, जो दर्शक हैं, जो अपने जीवन साथी की तलाश कर रही हैं, मोबाइल सबसे पहले आजकल हमारा सिस्टम है उठते ही मोबाइल देखते हैं, तो मोबाइल पे आज ही सुनहरी मछली का वो लगा लीजिएगा वॉलपेपर, ताकि सुबह उठते ही वो दिखे और आपको अमीर जीवन साथी की प्राप्ति हो।
चलिए, तो किस तरह का जीवन साथी किस पक्षी को या किसको देखने से मिलता है ये पंडित जी ने बताया। लेकिन अब अगर आप प्रपोज़ करने वाले हैं किसी को, कल आपने बहुत तैयारी कर रखी है और ये प्रपोजल एक्सेप्ट हो जाए, अगर आप चाहते हैं तो आप सही टाइम पर प्रपोज़ किया प्रपोज़ कीजिएगा। लेकिन क्या टाइम होगा ये हम आपको बताएंगे। उससे पहले कॉलर कपिल सागरपुर से जुड़े हैं पंडित जी। कपिल, बहुत बहुत स्वागत है। डेट ऑफ बर्थ बताएं और समय दें।
प्रणाम Pandit ji.
शुभ आशीर्वाद बेटा, जय श्री कृष्णा।
Pandit ji date of birth नहीं है।
प्रश्न पूछे,
सर मैंने दो हज़ार पंद्रह में फायरमैन के लिए तैयारी की थी सर, उसमें मैं पॉइंटों से रह गया था। अब सर वैकेंसी दोबारा आ रही है, तो क्या मेरा लक बन, लक बनता है क्या सर?
किस चीज की? किस चीज की?
फायरमैन की है सर, स्टेट गवर्नमेंट की।
फायरमैन की। निश्चित तौर पर कपिल, आपकी जन्म कुंडली के अंदर आप टेक्निकल फायरमैन जैसी पोस्ट, मिलिट्री जैसी पोस्ट के अंदर आप जा सकते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं। आपका मंगल काफ़ी अच्छा है और आपको सक्सेस दिलाएगा। चूँकि आपके राशि के जो स्वामी है बुध, वो भाग्य स्थान में बैठे और अस्त होके बैठे। देखो ये बेटा, मेहनत के साथ साथ में लक का एक परसेंटेज होता है, भाग्य निन्यानवे परसेंट आपका भाग्य तो एक परसेंट लक, तब जाके सिलेक्शन होता है, नहीं तो नहीं होता है। तो if you want better luck, अगर आप चाहते हैं कि आपका सिलेक्शन हो, तुरंत प्रभाव से एक पन्ना रत्न, सवा पांच रत्ती का पन्ना सोने के अंदर सबसे छोटी उंगली में धारण कीजिए। बुधवार के दिन, बुधवार को गणपति के मंदिर में दर्शन करना शुरू कीजिए, दुर्वा अर्पण कीजिए, लड्डू अर्पण कीजिए। और साल में एक बार जब भी आप ऑफिशियली अपना जन्मदिन मनाते हैं, उस दिन अपने वजन के बराबर गुड़ का दान गौशाला के अंदर कीजिए। निश्चित तौर पर सफलता आपके कदमों को चूमेगी।
जी। और आगे मुकेश जी हरिया हरियाणा से जुड़ गए, इनका कॉल लेते हैं। मुकेश जी बताएं, सवाल क्या है? जी मुकेश जी सुन पा रहे हैं? चलिए पंडित जी, इनका कॉल तो कट गया है, लेकिन दर्शकों अगर आपकी भी कोई समस्या है तो आप हमसे समाधान जान सकते हैं। और साथ ही साथ आज Valentine's Day की बात कर रहे हैं तो इस पर आगे भी चर्चा जारी रखेंगे और आपको सही समय भी बताएंगे। लेकिन फिलहाल यहाँ रुकते हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए।
ब्रेक के बाद एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है Good Luck Tips में। और दर्शकों, आज हम बात कर रहे हैं Valentine's Day की और साथ ही साथ आपकी समस्याओं के हल भी ले रहे हैं। तो वो समस्याएं आपकी जानेंगे, आप हमें कॉल कीजिए। लेकिन उससे पहले चूंकि Pandit Ji आज आप हमें ये भी बताने वाले हैं कि प्रपोज़ करने का सही समय क्या है और अगर सही समय में हम प्रपोज़ करेंगे तो वो एक्सेप्ट भी हो जाएगा, जो तैयारियाँ की हैं वो जाया नहीं जाएंगे। तो सही समय आपसे जानना चाहेंगे।
दोस्तों, यदि आप वैलेंटाइन डे पर शुभ मुहूर्त पर, शुभ समय पर, वैलेंटाइन डे पर अपने प्यार को, अपने लाइफ पार्टनर को प्रपोज करेंगे तो पूरे वर्ष आपका प्यार खुशनुमा बना रहेगा, आपका प्यार आपके आसपास मंडराता रहेगा। तो आइए जानते हैं सेंट वैलेंटाइन डे चौदह फरवरी दो हज़ार बीस शुक्रवार को अपने प्यार को प्रपोज करने का सबसे शुभ मुहूर्त कौन सा है। दोपहर बारह बजकर इकतालीस मिनट से दोपहर बारह बजकर इकतालीस मिनट से दोपहर दो बजकर दो मिनट के मध्य में आप अपने प्यार को प्रपोज कर सकते हैं। उसके पश्चात शाम को चार बजकर पचास मिनट से सूर्यास्त तक अपने लाइफ पार्टनर को, अपने प्यार को प्रपोज करने का शुभ मुहूर्त रहेगा। ध्यान रखिए, प्रातः दस बजकर तीस मिनट से दोपहर बारह बजे तक, दस बजकर तीस मिनट सुबह से दोपहर बारह बजकर बारह बजे तक राहुकाल रहेगा। अतः राहुकाल के समय में भूल कर भी अपने प्यार को प्रपोज मत कीजिएगा, अपने लाइफ पार्टनर को प्रपोज मत कीजिएगा। आप सभी दर्शक इस शुभ मुहूर्त का लाभ उठाइएगा।
जी, तो आगे ये भी बताएंगे आपको कि क्या गिफ्ट जो है आपको नहीं देना है, माने आप उपहार देने वाले हैं तो कौन से उपहार देने से आपको बचना है, ये आपको बताएंगे। लेकिन उससे पहले नानू राम बीकानेर से जुड़ गए हैं Pandit Ji, उनका कॉल लेते हैं। एक जनवरी उन्नीस सौ छियासी डेट ऑफ बर्थ। नानू राम जी, समय है तो समय बताएं, नहीं तो सवाल पूछिए।
सवाल अभी तक कोई मेरे जॉब नहीं लगा है, नहीं मेरे शरीर में परेशानी रहती है, हमेशा ही बीमार है।
साढ़े सात साल की शनि की साढ़े साती चौबीस जनवरी दो हज़ार बीस को आपकी खत्म हो गई है। आपकी जो राशि है वो वृश्चिक राशि है। वृश्चिक राशि पे साढ़े सात साल से शनि की साढ़े साती चल रही थी, तो पिछले साढ़े सात साल आपके जीवन के बड़े खराब निकले हैं। लेकिन अब आने वाला जो समय है आपका अच्छा रहेगा, स्वास्थ्य भी अच्छा रहेगा, नौकरी व्यापार में भी सफलता मिलेगी। सूर्यास्त के बाद में दूध, दही, चावल, सफ़ेद चीज़ों का सेवन नहीं करें और उसके साथ में रोजाना जो संभव हो अपने हाथ से एक रोटी गौ माता को खिलाए, सफलता आपके कदमों को चूमेगी।
जी। और महाराष्ट्र से परमेश्वर जी जुड़ गए हैं, चार मई nineteen ninety three date of birth बताते हैं। परमेश्वर जी बताएं क्या सवाल है?
हेलो,
बोलिए बेटा।
कौन सा धंधा करता हूँ, कौन सा उसमें फायदा नहीं मिलता है कुछ भी।
देखिए परमेश्वर जी, आपकी जहाँ तक बिजनेस का सवाल है, आपको अभी साल भर और लगेगा। साल भर के पश्चात में आप कोई व्यापार करेंगे तो सफलता मिलेगी। मेरे हिसाब से अभी आपको एक साल नौकरी करनी चाहिए किसी के पास में, और उसके पश्चात यदि आप अपना काम शुरू करते हैं तो उसके बाद में सफलता आपको मिले प्राप्त होगी। अब रही बात उपाय की कि ऐसा क्या करें, अगर संभव हो मछलियों को रविवार के दिन यथा योग्य सामग्री उनको खिलाइए, साथ में बुधवार को गौ माता को पालक खिलाइए तो सफलता आपको प्राप्त होगी। व्यापार के अंदर ढेरों रुपए आप कमाएंगे।
चलिए, और माया जी टोंक से जुड़ गई हैं, इनका भी कॉल ले लेते हैं। ये डेट ऑफ बर्थ अपना बताती हैं, भाई के लिए जानना चाहती हैं। तीस सितंबर उन्नीस सौ अस्सी डेट ऑफ बर्थ बताती हैं और साढ़े दस बजे का सुबह का समय। माया जी सवाल क्या है?
हाँ, मैं अपने भाई के बारे में जानना चाहती हूँ।
हम्म
वो क्या है, उसका समय कब अच्छा आएगा? बहुत दिनों से खराब समय चल रहा है, आर्थिक परिस्थिति कब सुधरेगी?
देखिए, जहां तक आपके माया जी आपके ब्रदर की जन्म कुंडली का सवाल है, फाइनेंशियल पोजीशन की अगर आप बात करते हैं, एक तो इनको बोलिए घर में पितरों के नाम का देशी घी का दीपक नियमित रूप से जलाएं। रसोई में जहाँ पानी का मटका भरते हैं वहाँ पितरों के नाम का देशी घी का दीपक जलाएं। और इनकी पत्नी जब भी खाना बनाए तो जिस तरफ सूरज उदय होता है उस तरफ देखते हुए खाना बनाए। साथ में हर शुक्रवार को एक गाढ़ी कटोरी खीर बनाकर कौवों के लिए रख दे, कौवे खाएं उस गाढ़ी कटोरी खीर को। निश्चित तौर पे सरल उपाय से अगले ही कुछ दिनों के अंदर इनकी फाइनेंशियल पोजीशन सुधरती हुई दिखाई देगी, आर्थिक स्थिति आपको सुधरती हुई दिखाई देगी।
चलिए, तो उम्मीद है माया जी आपको जो टिप्स Pandit Ji ने बताए हैं वो टिप्स आप करेंगे और ज़रूर आपको फायदा होगा। और अब Pandit Ji आगे बढ़ते हैं और Valentine's Day की जैसा कि हम बात कर रहे हैं और आप अब हमें शुभ मुहूर्त बता चुके हैं, लेकिन इसके अलावा क्या गिफ्ट हमें नहीं देना है, क्या सावधानी रखनी है, ये आपसे जानना चाहेंगे।
दोस्तों आइए अब जानते हैं कि वैलेंटाइन डे पर अपने दोस्त को, अपने जीवन साथी को क्या गिफ्ट नहीं देना चाहिए। इंपॉर्टेंट चीज है, देने की बहुत सारी चीजें पर क्या नहीं देना चाहिए। तो वैलेंटाइन डे पे किसी को भी उपहार में काले वस्त्र मत दीजिएगा। यदि कोई व्यक्ति अनजाने में आपको इस रंग के कपड़े उपहार में देता है तो यह दुख, कष्ट और पीड़ा का कारण बनता है। इसलिए भूल कर भी अपने प्यार को, अपने लाइफ पार्टनर को ब्लैक रंग के कपड़े आपको उपहार में नहीं देने हैं। दूसरा, भले ही आपकी फ्रेंड फैशनेबल जूते पहनने की शौकीन हो, लेकिन भूल कर भी सेंट वैलेंटाइन डे पर अपने प्यार को जूते उपहार में मत दीजिएगा। आपको जानकर हैरानी होगी कि जूते अगर हम किसी को गिफ्ट में देते हैं, शूज उपहार में, जूते चप्पल गिफ्ट में देते हैं, it can be cause of जुदाई। जूतों को उपहार में देने से जुदाई हो जाती है। अगर जुदाई नहीं चाहते हैं तो भूल कर भी किसी को जूते उपहार में मत दीजिएगा। और भूल कर भी किसी भी अपने प्यार को या अपने लाइफ पार्टनर को सेंट वैलेंटाइन डे पर रुमाल गिफ्ट मत कीजिएगा। अगर आप इसका कारण नहीं जानते हैं तो आपको बता दें कि उपहार में रुमाल देना दुख का कारण बनता है। ऐसा करने के बीच में जो फ्रेंड्स है या पति पत्नी जो है, रिलेशनशिप जो है, उनके बीच में झगड़ा होने की पूरी पूरी संभावना बनी रहती है। तो रुमाल भी आपको गिफ्ट नहीं करना है। और चौथी जो चीज है वो घड़ी। आजकल आपने देखा होगा कि बहुत से लोग जो है घड़ी उपहार में देते हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि हम किसी को घड़ी अगर हम गिफ्ट करते हैं तो हमारी लाइफ में जो हमारी जो ग्रोथ है, प्रगति है, वो रुक जाती है। इसलिए कभी भी भूल कर भी किसी को घड़ी उपहार मत दीजिए और स्पेशली सेंट वैलेंटाइन डे पे तो नहीं देनी चाहिए।
चलिए, तो ये तो बात हो गई कि आपको क्या गिफ्ट नहीं देना है। बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिनका आपको ध्यान रखना है और उम्मीद करते हैं कि इस को आपने बड़े ध्यान से सुना होगा और इन पर आप आगे ध्यान भी रखेंगे। जब अब कल Valentine's Day है तो आप गिफ्ट में क्या नहीं देना है उसका ध्यान रखेंगे, कब प्रपोज़ करना है इसका भी आप ध्यान रखेंगे। Pandit Ji बहुत बहुत शुक्रिया शो में आने के लिए, इतनी सारी जानकारी देने के लिए।
आप सभी का आज का दिन, आने वाले दिन मंगलमय हो, शुभ हो। जय श्री कृष्णा, जय माता की, जय श्री।
तो उम्मीद करते हैं कार्यक्रम आप सभी को पसंद आया होगा। सोमवार से गुरुवार आप हमें कॉल कर सकते हैं। अभी के लिए इतना ही। खुश रहिए, अपना ख्याल रखिए। नमस्कार।